दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने दिल्ली के करोल बाग एरिया में कुछ दिन पूर्व हुई दो किलो सोने की लूट के मामले में फरार आरोपी को गिरफ़तार किया है। ललित मोहन नेगी के नेदित में इंस्पेक्टर राजेश इंस्पेक्टर संजे गुपता की टीम ने आरोपी को सराय काले खांबस स्टैंड के पास से जाल बिछा कर गिरफ़तार किया। अजीत हत्या, हत्या के प्रियास, डकैती, सहीत, दिली और यूपी के कई मामलों में भी शामिल है। वर्ष 2017 में जमानत पर रीहा होने के बाद से वो अदालतों में उपस्तित नहीं हो रहा था। किरफ़तारी के बाद लूटा गया एक किलो सोना और एक पिस्टन और पांच कार्थूस बरामत किये हैं। पुलिस में आरोपी के खिलाफ आर्म एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। झाल एक किया है।